जी।
नमस्कार, सभी दर्शकों का स्वागत है। मेरा नाम है Purnima Sharma और आज हमारे साथ जुड़ गए हैं जल पुरुष राजेंद्र सिंह जी। बहुत बहुत स्वागत है राजेंद्र जी आपका इस चर्चा में। तो राजेंद्र जी, जिस तरह हम देख रहे हैं कि भारत में जो जल संकट है वो बढ़ता जा रहा है।
Thank you.
अब दे-, देहरादून की बात आई है कि 120 लोकेलिटीज ऐसी हैं जहां पानी की दिक्कत हो रही है। इससे पहले Bengaluru की बात आई, ये भी कहा जा रहा है कि जो हमारे दक्षिण के राज्य हैं वहां पानी की दिक्कत बढ़ सकती है, साथ ही हमारे उत्तर के राज्यों में भी बढ़ सकती है। अ, क्या इसकी वजह है? क्या groundwater कम होता चला जा रहा है? क्या हम बारिश की बूंदों को संजो नहीं पा रहे? क्या राज्य सरकारें, प्रशासन इस दिशा में काम नहीं कर रहे? और कुछ महीनों पहले हमने यूएन की रिपोर्ट भी सुनी थी जिसमें कहा गया था कि भारत में जल संकट को लेकर चिंता जाहिर की गई थी कि 2025 तक ये संकट बढ़ सकता है। आपका क्या कहना है राजेंद्र जी?
देखिए, संकट बढ़ सकता है नहीं, संकट बढ़ गया है
जी।
और ये संकट बहुत विकराल है।
हम्म।
आपने दक्षिण का बैंगलोर का हाल सुना, वहां 1400 एम एम एनुअल rainfall है।
जी।
कावेरी का पानी आता है, अर्कावती का पानी उस शहर को मिलता है और फिर भी वो शहर बेपानी हो रहा है।
जी।
उसका कारण ये है कि हम अंडरग्राउंड एक्यूफर्स को खाली कर रहे हैं। हमारी जो शोषण की तकनीक है, पानी के शोषण की, वो तकनीक बहुत बहुत बढ़ गई है और उससे हम धरती के पेट खाली करने में जुटे हैं।
जी।
तो जब आपका धरती का पेट खाली हो जाता है तो आपके पास कोई वाटर बैंक तो होता नहीं। तो यदि बारिश थोड़ी भी आगे पीछे हुई, बारिश यदि एक दो महीना भी आगे पीछे हुई, तो पानी का संकट गहरा जाता है।
जी।
और उस संकट का गहराने का बड़ा कारण है कि हमने अपने रियल वाटर रिजर्व बैंक को खाली कर दिया। हमारा रिजल, रियल रिजर्व बैंक है वाटर बैंक। तो यदि इस बैंक में पैसा पानी नहीं होगा तो हमारे आरबीआई बंबई के बैंक के पैसे की कोई कीमत बचेगी नहीं।
जी।
तो ये पैसे की कीमत, रुपए की कीमत जब तक है, जब तक हमारे भूजल के भंडारों में जल है, जब तक हमें जीने के लिए, पीने के लिए हम लोग पानीदार हैं, यदि हमारे पास पानी नहीं होगा तो फिर हमारी करेंसी की भी वैल्यू नहीं बचेगी।
जी।
इसलिए हमें ये बात समझ लेनी चाहिए कि हम धरती से यदि बेहिसाब निकालते रहेंगे और धरती का पेट खाली करते रहेंगे तो फिर हमारे जीवन को चलाने के लिए, हमारे शहरों को चलाने के लिए, हमारे गांवों को चलाने के लिए, हमारी नदियों को शुद्ध सदा नीरा बना के बहाने के लिए हमारे पास कुछ नहीं होगा। यदि हम सचमुच अपने आप को, अ, पानीदार बना के रखना चाहते हैं, यदि हम अपने आप को, अ, एक अच्छा जीवन जीना चाहते हैं तो फिर हमारी जो जल संरचनाएं हैं, हमारी जो जल जीवन को चलाने वाली जल की जो धाराएं हैं, नदियां, उन सबको ठीक से रखें।
जी।
बड़ा दुर्भाग्य इस बात का है कि हम हमारी सरकार ने एक बहुत सम्माननीय जुडिशियल व्यवस्था बनाई थी।
जी।
अ, हमारे सबके मन में अपनी जुडिशियल व्यवस्था के प्रति सम्मान भी है और उसके प्रति अभी विश्वास भी है। हम अपनी न्यायपालिका को अभी भी विश्वास करते हैं, लेकिन दुर्भाग्य इस बात का है कि हमारी न्यायपालिका हमारी जो जल संरचनाएं हैं, हमारी लेक्स हैं, पॉन्ड्स हैं, झील हैं, नदियां हैं, उन सब पर अतिक्रमण हो रहा है बहुत तेजी से। ना तो उस अतिक्रमण को रोक पा रही हैं, ना भूजल के भंडारों को और सतही जल के भंडारों को भी प्रदूषण होने से रोक पा रही हैं। और बड़े लोग हमारी गंगा के पानी को, जो ए क्लास का पानी है, उसको ऐसे काम में लेते हैं जिसमें हमारा सी क्लास से भी काम चल सकता है। हम उसको इंडस्ट्री में काम ले रहे हैं, हम उसको गन्ने की फसलों में काम ले रहे हैं, जबकि गन्ने की फसल भी सी क्लास में हो सकती है और जो हमारा इंडस्ट्रियल यूज है वो भी सी क्लास में हो सकता है।
जी।
पर हम ए क्लास पानी गंगा का, जो इस दुनिया का सबसे अच्छा पानी है, उसको जहां सी क्लास वाटर यूज किया जा सकता है वहां पर ए क्लास यूज कर रहे हैं। तो ये जो मिसमैनेजमेंट है,
जी, आप कह रहे हैं कि कुछ फसलें ऐसी हैं जहां पर रिसाइकल्ड वाटर का इस्तेमाल किया जा सकता है या उसके लिए नदी के पानी की जरूरत नहीं है।
देखो ये बहुत सरलता से मैं तुम्हें समझाना चाहता हूँ।
जी।
गंगा में जो पानी बहता है उसकी क्वालिटी हिंदुस्तान के किसी भी पानी से सबसे अच्छी है।
जी।
तो गंगा का पानी हम लोगों को केवल पीने के लिए रखना चाहिए। गंगा का पानी हम इंडस्ट्री को दे रहे हैं और गंगा और गन्ने की खेती को दे रहे हैं। गन्ने की खेती जो हमारे शहरों का सुएज वाटर है, उस सुएज वाटर को थोड़ा सा ट्रीट करके गन्ने की खेती में नाइट्रोजन भी बढ़ेगी और गन्ने में कोई पॉल्यूशन नहीं होगा, क्योंकि गन्ने से जो शुगर बनती है वो जिस टेम्परेचर पे बनती है वहां पॉल्यूशन बचेगा ही नहीं।
जी।
तो मेरा कहना ये है, मेरा कहना ये है कि जिस पानी को हमें जहां उपयोग करना चाहिए वहां हम उपयोग नहीं कर रहे हैं।
जी।
हम जहां जो पानी उपयोग नहीं करना चाहिए वहां पर उस पानी को उपयोग कर रहे हैं।
हम्म।
यदि हम गन्ने यदि हम गंगा का पानी पीने के लिए सुरक्षित रखें तो हम हमें कभी संकट नहीं हो।
जी।
तो शहरों का सारा सुएज वाटर हम कैनाल में ठीक से ट्रीट करके डाल दें और फिर गन्ने की खेती हम काम में ले लें तो उससे काम चल सकता है। लेकिन हमारी सरकारें इस तरफ कोई सख्त जो दूरदर्शी।
दूरदृष्टि से काम करने की जरूरत है वो नहीं है। तत्काल चुनाव में
जी, विजन लेकर नहीं चल रही हैं सरकारें और बहुत तेजी से जो groundwater की बात की जा रही है कि हम लोग जो जमीन के नीचे का भूजल है उसको बहुत तेजी से हम उसका इस्तेमाल कर रहे हैं।
हाँ,
अमेरिका और चीन से भी बहुत ज्यादा भारत में भूजल का इस्तेमाल किया जा रहा है।
अमेरिका और चाइना का तो तुमने ऐसा नाम लिया, वो तो कई हमसे बहुत नीचे है। भूजल के भंडार का शोषण करने वाला भारत नंबर एक है।
जी। जी।
भूजलो भूजल को शोषण करके अपने को टिकाए रखने में, अपने आप को भूजल पर बचाए रखने में नंबर एक जिस जिस देश का नाम है वो भारत है।
जी।
तो हम लोग हम लोग केवल शोषणकारी तकनीक पर अपना जीवन चला रहे हैं और ये शोषणकारी तकनीक है भूजल के भंडारों को खाली करना और भूजल को पुनर्भरण नहीं करना। भाई जितना हम धरती से पानी निकालते हैं, यदि हम उतना पानी धरती में डालेंगे तो धरती भी आनंद में रहेगी, खुश रहेगी, नदियां भी ठीक रहेंगी और हमारा जीवन भी अच्छा होगा। लेकिन हम वो नहीं कर रहे हैं। हम कर रहे हैं कि जो भी कुछ कहीं भी हमें रिजर्व वाटर बैंक मिल जाता है उसको बस हम निकाल के खाली कर रहे हैं। भारत सरकार के नीति आयोग ने कहा है कि more than 62% underground aquifer overdraft हैं। नीति आयोग ने कहा है कि भारत के 21 शहर जीरो डेज में पहुंचने वाले हैं। तो ये मैं नहीं बोल रहा हूं, हमारी सरकार बोल रही है।
जी।
देखो, जब हमें आजादी मिली तब हमारी धरती पर केवल 4% जमीन पर वाटर स्केर्सिटी और ड्राउट था, केवल 4%। और कुल कितने गांव थे जब उस वक्त नो सोर्स विलेज की लिस्ट में, पहली प्लानिंग कमीशन की लिस्ट में केवल 232 गांव थे।
हम्म।
अभी तो लाखों गांव ऐसे हैं जिनमें ये क्राइसिस है पानी की। तो ये क्यों क्राइसिस बढ़ती जा रही है? ये water crisis इसलिए बढ़ रही है कि हमें, हमारे पास जो भी कुछ जल मौजूद है उस जल को हमें कैसे उपयोग करना है उसकी चिंता हमें नहीं है। हमारी सरकारें हर घर में नल, नल में जल देने की एक बड़ी योजना चला रही है। भाई हमें सबको अच्छा लगता है कि हमारे घर में पानी चला जाए, पर पानी है कहाँ? तुमने इतनी बड़ी बड़ी टंकियां बना दी पूरे देश भर में और पानी नहीं है। आज तक एक दिन वो टंकी नहीं चली, एक दिन वो वाटर सप्लाई नहीं हुई। तो फिर ये तो समझ में आता है कि तुम हर घर में नल लगा दोगे क्योंकि तुम्हें नल तो खरीदने हैं और जिस कंपनी से खरीदने हैं उसको पैसा देना है, और बाद में थोड़ा बहुत कमीशन भी खाना है, वो सब करना है तुम्हें, तो नल तो तुम खरीद लोगे और नलों को तुम लगा भी दोगे, पर भाई नलों में पानी क्यों नहीं दे रहे हो? पानी तुम्हारे पास है नहीं, क्योंकि भूजल के भंडार खाली हैं, तो पानी कहाँ से दोगे? कहीं थोड़ा बहुत किसी नदी में थोड़ा बहुत पानी है तो तुम उसको उठा के ला के कहीं से दे देते हो। तो ये जो चल रहा है सरकार का हर घर में नल, नल में जल, ये बड़ा छलावा है, बड़ा दिखावा है। और भाई हमारी इतनी अच्छी सरकारों को ये दिखावा करने की जरूरत क्या है? क्यों दिखावा करती है, ये मुझे समझ में नहीं आता। क्या केवल बड़ी कंपनियों के पाइप बिकवाने के लिए करती है? क्या केवल उन्हीं को लाभ पहुंचाना चाहती है? यार तुम यदि पानी की बात करते हो तो फिर पानी तो लोगों को दो, कम से कम पानी में तो गड़बड़ मत करो। पानी का काम तो पुण्य का काम होता है, पानी का काम तो सबके भले का काम होता है। और जो तुम्हें करना है जहां करना, करना है कर लो, पर पानी का पुण्य तो बचा रहने दो।
जी।
पर पानी में भी इनका वही सब चल रहा है जैसा और कामों में चल रहा है।
जी। आप कह रहे हैं इच्छा शक्ति की कमी है, साफ तौर पर आप सरकारों पर ये सवाल खड़ा कर रहे हैं, चाहे राज्य सरकार की बात हो चाहे केंद्र सरकार की बात हो, कि पानी को लेकर उनकी जो इच्छा शक्ति है कि groundwater रिचार्ज होना चाहिए, हमारे तालाब हैं, हमारे कुएं हैं, हमारा groundwater है, जो बारिश का पानी है उसे जमीन से रिचार्ज होना चाहिए। अब, अब जो groundwater है वो हम देख रहे हैं शहरों में क्या हाल हो रहा है जो आप बता रहे हैं। तो आप सीधा-सीधा सवाल खड़ा कर रहे हैं सरकार की इच्छा शक्ति पर, चाहे केंद्र सरकार की बात हो चाहे राज्य सरकारों की बात हो, कि बिना इंटेंट के, बिना पॉलिटिकल विल के कोई चीज होना संभव है ही नहीं।
हाँ।
अगर नेताओं की मर्जी नहीं होगी तो कैसे जो सरकार सरकारें हैं या फिर ब्यूरोक्रेट्स हैं वो इंप्लीमेंट करेंगे?
हाँ, मैं सवाल खड़े कर रहा हूं सरकारों की इच्छा शक्ति पर। और माफ करना केवल इच्छा शक्ति का सवाल नहीं, हमारे नेताओं की आंखों का पानी सूख गया है, इसलिए गरीब को पानी मिले उसकी चिंता उन्हें नहीं है। उन्हें चिंता है केवल बड़े लोगों को, कुछ लोगों को पानी मिल जाए, और बड़े लोगों को पानी मिल जाएगा तो सबको मिल जाएगा, ऐसा वो मान लेते हैं। इसीलिए आज जो पानी का संकट है ना, उसके तीन बड़े कारण हैं। एक तो ये है कि हिंदुस्तान में जितनी भी वाटर बॉडीज हैं, तालाब है, कुएं हैं, पौंड है, जोहड़ है, झील है, लेक्स हैं, सब पर अतिक्रमण हो रहा है।
जी। हम्म।
नदियां हैं, समुद्र है, सब पर अतिक्रमण हो रहा है। और अतिक्रमण को अब और ज्यादा तेजी से बढ़ावा मिल रहा है, क्योंकि अतिक्रमण करने वाले बड़े लोग होते हैं। तो बड़े लोगों को प्रोटेक्शन जब मिल जाता है तो पूरी की पूरी झील और लेक पर हो जाता है। मैं तुम्हें एक छोटा सा उदाहरण परसों का बताता हूं, दो तीन दिन पहले का। मंदसौर में एक तेलिया झील थी, साढ़े चार सौ एकड़ से ज्यादा बड़ी, और उसमें पानी खूब भरा रहता था और मंदसौर के पास कभी पानी का संकट नहीं था।
जी।
उसमें से नदी हद सदैव नदी के झरने चलते रहते थे। अभी उस झील को वहां की जो रियल एस्टेट का काम करने वाले लोग हैं, जो वहां जमीन का धंधा करने वाले लोग हैं, उनको कॉलोनी काटने के लिए उस तालाब में से, उस झील में से आधे से ज्यादा जमीन उनको दे दी। अब ये सब जो हो रहा है ये सरकारों की जानकारी के बिना तो नहीं होता और जुडिशरी की जानकारी के बिना भी नहीं होता। अब उसको उस पे चूंकि नगर पालिका ने और रियल एस्टेट के लोगों ने मिलकर ड्रोन सर्वे कर बताया कि हमने ड्रोन सर्वे करके नक्शा बना के दे दिया, तो जो साढ़े तीन सौ एकड़ का तालाब था वो अब सौ एकड़ में रह गया, तो उसमें कहाँ पानी रुकेगा? तो जो धरती का पेट भरने वाली लेक्स, पॉन्ड्स, जोहड़ सब थे, उन पर बड़ा अतिक्रमण हो रहा है और उस अतिक्रमण को राजनेता बढ़ावा देते हैं और फिर जुडिशरी उस पे ओके करके मोहर लगा देती है और फिर वो जो लेक्स हैं और पॉन्ड्स हैं और वो नदियां हैं वो सब घटती जाती हैं और रियल एस्टेट को धंधा मिलता जाता है, जमीनों का धंधा, जमीनों को कॉलोनी काटना, बेचना, वो सब होता रहता है। ये मैं अभी खुद अपनी आंखों से देख के आया हूं, मैं कोई बोली हुई किसी की बताई हुई बातों पर नहीं बोलता हूं पूर्णिमा, तुम जानती हो, खुद मैं उसको समझ के देख के आया हूं मंदसौर में।
जी।
अच्छा, इसी तरह से बेंगलोर की झीलों पर कब्जे हुए, इसी तरह से देहरादून में ऋषभना नदी थी, उसके दोनों तरफ कब्जे हो गए, तालाबों पे हो गए। तो ये जो ये जो कब्जे हैं नदियों पर और तालाबों पर, झीलों पर, ये हमारी जल संरक्षण के पुनर्भरण की प्रक्रिया को अवरोध करते हैं।
जी।
तो जब आपकी पुनर्भरण की प्रक्रिया में अवरोध हो जाता है, जब आपके तालाब, झील सब ठीक से नहीं होंगे तो पुनर्भरण कहां से होगा? तो पहला हुआ अतिक्रमण, दूसरा हुआ शोषण, जो बड़े लोग हैं वो पानी का शोषण करते रहते हैं, और तीसरा हुआ प्रदूषण। हमारी सब लेक्स पॉन्ड्स में नगर पालिकाओं की ये जिम्मेदारी है कि भाई जो पानी पीने के काम आता है उसमें शहर का सुएज या एफ्लुएंट्स नहीं मिलना चाहिए। पर आज की तारीख में हिंदुस्तान में कोई शहर नहीं बचा है, एक भी शहर नहीं है, एक भी नदी नहीं है जिसमें हमारे मलमूत्र जाकर मिलके हमारे पेट में दोबारा ना जाता हो, और जिसमें इंडस्ट्रियल एफ्लुएंट, जिसमें जहरीले पानी का प्रवेश ना होता हो, एक भी जगह नहीं है।
जी।
तो ये सब क्यों हो रहा है, कैसे हो रहा है?
हम्म।
हमारे पास एनजीटी है, हमारे पास हाई कोर्ट्स हैं, हमारे पास सुप्रीम कोर्ट्स हैं, हम इन सब का आदर करते हैं, हमारे लिए ये सब सम्माननीय है, माननीय है। लेकिन यदि ये इस तरह से कब्जे होते रहें, भाई हमारे सुप्रीम कोर्ट ने वर्ष 2001 में 25 जुलाई को एक जजमेंट दी थी कि हमारी जो वाटर बॉडीज हैं वो वाटर बॉडीज की जमीन का ना टाइटल चेंज होगा ना किसी दूसरे काम में आएंगी, और यदि पुरानी वाटर बॉडीज पर किसी ने कॉलोनी बसा ली है तो उसको उसको हटा दो, उसका अतिक्रमण हटा दो। अब जो सुप्रीम कोर्ट की ये जजमेंट है, इस जजमेंट की पालना करने के लिए एनजीटी को भी देखना चाहिए, हाई कोर्ट को भी देखना चाहिए। पर अपना एनजीटी को जो हमारी म्युनिसिपल कॉरपोरेशंस ने जो दिए कागज, बस उन कागजों पर और जो रियल एस्टेट ने बताया उन कागजों पर भरोसा करके उन्होंने जो झील की जमीन थी वो रियल एक तरह से छोटी कर दी, कम कर दी। तो ये इस तरह से ये कम करना, झीलों को कम करना, वाटर बॉडीज को कम करना, इससे हमारा देश और हमारे शहर और हमारे गांव सब सफर कर रहे हैं, सब बेपानी हो रहे हैं। मैं इतना जानता हूं कि इस देश में आज की तारीख में भी सैकड़ों उदाहरण ऐसे हैं जहां सरकार के बिना किसी सहयोग के लोगों ने अपनी मरी हुई नदियों को जिंदा कर लिया, अपने सूखे हुए तालाबों के कब्जे हटा के उसको दोबारा से ठीक कर लिया, अपनी लेक और पौंड को ठीक कर लिया, पानीदार बन गए। उनके पास ना बाढ़ आती है ना सुखाड़ आती है।
जी।
तो ऐसे सैकड़ों उदाहरण मैं पूरे देश में बता सकता हूं जहां लोगों ने सामुदायिक विकेंद्रित जल प्रबंधन करके अपने आप को बिना किसी सरकारी मदद के, बिना किसी सरकारी पैसे के अपने आप कर लिया।
जी।
पर सरकार के जो कानून है ऐसे काम नहीं करने देते। सरकार का एक कानून है इरिगेशन ड्रेनेज एक्ट 1954।
उसके मुताबिक आप उसमें जो सेक्शन 55 और 58 है, उसके मुताबिक आप किसी भी बरसाती नाले के पानी को डाइवर्ट नहीं कर सकते, रोक नहीं सकते, संग्रह नहीं कर सकते। तो ये जो सरकारी कानून है, ये जल संरक्षण में और सामुदायिक विकेंद्रित जल प्रबंधन में सबसे बड़ी अड़चन है। भाई मेरे जैसा पागल आदमी तो सैकड़ों मुकदमे झेलने के बावजूद भी ये काम करता रहा। मैंने तो आज भी नहीं रोका अपना काम, मैं तो आज भी वही छोटे छोटे तालाब जोड़ बांध बना रहा हूं। लेकिन सब तो ऐसे पागल नहीं होते, सबको डर लगता है कि यार हम अदालत में कैसे जाएंगे, हमारे खिलाफ मुकदमा होगा, हमारी बदनामी होगी। तो सब लोग आ, सरकार के उस कानून से डरते हैं, तो कैसे जल संरक्षण करेंगे?
जी।
सबसे बड़ा अड़चन है हमारा कानून जल के संरक्षण में। नहीं तो इस देश में पहले राजा पानी के काम के लिए जमीन देता था, प्रजा पानी का काम को, हाँ उसकी जरूरत है।
तो आप कह रहे हैं कि कानून में संशोधन की ज़रूरत है। हुँ।
पहले राजा पानी का काम करने के लिए जमीन देता था, प्रजा पानी का काम करने के लिए पसीना लगाती थी और महाजन पानी का काम करने वालों को खाना खिलाता था, खीर पूरी हलवा चने गुड़ सब। तो ये ये सामुदायिक विकेंद्रित जल प्रबंधन था।
जी।
समाज अपने पीने का पानी का काम खुद करता था, लेकिन अंग्रेजों के आने के बाद पानी की मालिक सरकार हो गई। पहले अंग्रेज हुए, अब हमारे ये काले अंग्रेज हो गए हैं मालिक पानी के। तो तुम एक बात बताओ, जब मालिक तो पानी की सरकार है तो फिर समाज के सिर पे क्यों ठोक ठीकरा फोड़ते हो? जब तुम पानी के मालिक हो तो तुम सबको पानी पिलाओ, झीलों को सुरक्षित करो, तालाबों को सुरक्षित करो।
हुँ। अक्सर ये कहा जाता है कि जो पानी है वो पानी है वो स्टेट सब्जेक्ट है।
हाँ।
राज्य सरकारों की ज़िम्मेदारी है ये कह के अ, जो अ, केंद्र में सरकार है वो ये कह सकती है कि नहीं ये तो राज्य सरकारों की ज़िम्मेदारी है और उन्हें इसका इसको अ, ठीक से रखना चाहिए।
देखो, ये जो नदियों के पर्यावरणीय प्रवाह, पारिस्थितिकी प्रवाह और जल प्रवाह के मसले हैं, वो तो भारत सरकार का काम है। सारी इंटर स्टेट rivers में वो उसके जिम्मेदार होते हैं। और जो स्टेट का पानी है, स्टेट की बॉडीज हैं, वाटर बॉडीज हैं, लेक्स हैं, पॉन्ड्स हैं, रिवर हैं, स्टेट रिवर, वो स्टेट की रिस्पॉन्सिबिलिटी है। और सेवेंटी थर्ड और सेवेंटी फोर्थ अमेंड कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट के बाद तो फिर हमारी म्युनिसिपल कॉरपोरेशन और हमारी पंचायतों की भी जिम्मेदारी है पानी की, और उनको हक भी है। पर ना तो पंचायत के पास कोई साधन है कि वो अपने पानी के काम को खुद कर ले, और ना उनका शिक्षण प्रशिक्षण है। किसी भी पंचायत के पास उनके जल उपयोग की दक्षता की आज तक कोई ट्रेनिंग नहीं है, कोई जल साक्षरता के लिए प्रयास नहीं है कि लोगों को समझ में आए कि जल को कैसे उपयोग करें, कम पानी में कैसे ज्यादा उत्पादन करें।
जी। डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन
हमारी भारत सरकार के स्लोगन्स हैं, कम कम पानी में अधिक उत्पादन, ये हमारी भारत सरकार का स्लोगन है। पर कोई भारत सरकार से पूछता है कि भाई तुमने ऐसा करने के लिए कितने लोगों को ट्रेंड किया, कितने लोगों को शिक्षित प्रशिक्षित किया, तुमने इस काम के लिए कैसा बजट बनाया, इस काम के लिए तुम्हारे पास कहाँ संभावनाएं हैं?
डिस्ट्रिक्ट एडमिन
कोई नहीं। बस स्लोगन्स में चलती है हमारी दुनिया, हमारी सरकार। तो स्लोगन से तो सरकारें नहीं चलती ना भाई। जब आप कोई बात कहते हो तो उस बात को पूरी करने के लिए कुछ तो करो। आपने कहा कम कम जल में अधिक उत्पादन, हर बूंद में हर बूंद का संरक्षण करें, पर हर बूंद का संरक्षण कैसे करोगे? दिखावे से तो नहीं होता, ना दिखावों से होता है और ना जुमलों से होता है। ये तो भाई मेहनत करनी पड़ती है, मेहनत के बिना तो ये काम नहीं होता, और धरती पे करनी पड़ती है।
तो
जब तक धरती पे ये काम नहीं हो करेंगे तब तक तो पानी नहीं रुकेगा, ना पानी रुकेगा और ना नदियां
2024 के जी, 2024 के लोकसभा चुनावों के बाद जो सांसद चुनकर आ रहे हैं, उनसे आप क्या कहना चाहेंगे बतौर सांसद उनकी क्या ज़िम्मेदारी बनती है?
रिचार्ज होंगी। हाँ
अ, जो केंद्र में सरकार बनेगी उनकी क्या ज़िम्मेदारी बनती है? अब जो राज्य सरकारें हैं, अगर हम अ, और इसके साथ एक सवाल मैं और जोड़ना चाहूँगी कि जो अब राज्य सरकारें भी हैं अ, आप अगर राज्यवार बता पाएँ कि कौन-कौन से राज्य ऐसे हैं जहाँ जल संकट की स्थिति अ, बहुत ज़्यादा गंभीर है, जहाँ राज्य सरकारों को फ़ौरन अ, फ़ोकस करना चाहिए अ, अपना जो अ, groundwater रिचार्ज करना चाहिए, जो डिप्लीशन हो रहा है groundwater का, उसको दुरुस्त करना चाहिए। अ, क्योंकि ये संकट तो आप कह रहे हैं कि सीधा अब इमरजेंसी की स्थिति की तरफ जा रहा है। कुछ साल बचे हैं हमारे पास, शायद 2025 के लिए भी एक अलार्म अ, ब बार-बार आ रहा है, चाहे नीति आयोग की रिपोर्ट हो, चाहे यूएन की रिपोर्ट हो अ, चाहे हम लगातार जिस तरह से जल संकट को देख रहे हैं, देहरादून में है, Bengaluru में है, दक्षिण के राज्यों में है, उत्तर पश्चिम के राज्यों में है, ये समस्या तो अब आ रही है। और क्या ऐसा भी हो सकता है कि बहुत सारे राज्य अ, अगले एक दशक में अगर हम नहीं सँभले तो क्या वो अ, रेगिस्तान भी बन सकते हैं, वहाँ क कृषि पूरी तरह से अ, उस पर उसका असर पड़ेगा?
देखो, चुनाव से पहले ये जो साल है ना, ये दुनिया में चुनाव का साल है।
चार दर्जन से ज्यादा, पांच दर्जन से ज्यादा देशों में, साठ से ज्यादा देशों में इस साल चुनाव है वर्ष 2024 में।
जी।
तो हमने मार्च में जो विश्व जल दिवस था उसी पर सभी चुनाव में शामिल होने वाले राजनेताओं से प्रार्थना की थी कि भाई आप चुन के आएंगे, लेकिन चुन के आने से पहले अपनी जनता को ये तो बताओ कि उनको पीने का पानी पिलाओगे कि नहीं, उनको स्वस्थ रखने के लिए उनकी नदी को स्वस्थ रखोगे कि नहीं, उनको जिंदा रखने के लिए पानी उपलब्ध कराओगे कि नहीं, जल की सुरक्षा होगी कि नहीं।
जी।
हमारी सरकारें जल की सुरक्षा के लिए और जल के सनातन प्रबंधन के लिए बिल्कुल जिम्मेदारी से काम नहीं कर रही हैं। हमारी सरकारों को इकोनॉमिक इंफ्रास्ट्रक्चर में बहुत इंटरेस्ट है। सारी सरकारें इकोनॉमिक इंफ्रास्ट्रक्चर और इकोनॉमिक सिक्योरिटी की बात कर रही हैं। यार इकोनॉमी को तुम खाओगे क्या, इकोनॉमी को तुम पियोगे क्या, इकोनॉमिक तुम्हें जिंदा रखेगी क्या? जो जिंदा रखने वाला है वो तो पानी है, जिंदा रखने वाला अन्न है, मिट्टी है, हवा है, आकाश है, सूरज है।
जी।
तो जो जिंदा रखने वाली चीजें हैं उनकी भी तो बात करो। पर तुम्हें जान के दुख होगा कि एक भी पार्टी के मैनिफेस्टो में और एक भी उम्मीदवार ने अपने मैनिफेस्टो में, उम्मीदवार का भी मैनिफेस्टो होता है, पार्टियों का भी होता है, पानी के काम करने के लिए उनका दायित्व क्या है और वो अपने दायित्व को कैसे निभाएंगे, कैसे पूरा करेंगे, पानी के लिए उनकी क्या जिम्मेदारी है, क्या हकदारी है। उन्होंने वोट मांगने के लिए पानी की बात नहीं की, पानी की बातें नहीं कर रहे हैं, क्योंकि उनको ऐसा लगता है कि पानी की बात करेंगे तो फिर किसानों से हमें ये भी बात करनी पड़ेगी कि उनका फसल चक्र वर्षा चक्र के साथ जुड़े, कम पानी में वो कैसे ज्यादा अच्छी फसलें उगा सकते हैं, कैसे ज्यादा अन्न उत्पादन कर सकते हैं, और ये थोड़ी मेहनत के काम है।
जी।
पानी का काम देखो बहुत बहुत आसान नहीं है।
जी।
पानी का काम समझदारी से करने की जरूरत है और वो मेहनत से होता है। पानी के काम में बहुत झगड़े होते हैं, पानी का काम बहुत कॉन्फ्लिक्ट कॉन्फ्लिक्टिंग है, विवादास्पद है। कहीं भी जहां भी तुम पानी का काम करते हो वहां कुछ ना कुछ विवाद होते हैं, तो उन सब विवादों को सुलझाना, फिर उन उस उन लोगों को तैयार करके उन्हीं से पानी का काम कराना। मैं आपको एक बात बताना चाहता हूं कि देखो दिल्ली से कुल साढ़े तीन चार घंटे की दूरी पर चंबल का क्षेत्र शुरू हो जाता है और चंबल के क्षेत्र में
हम्म।
पिछले नब्बे एक सालों में, नब्बे साल से पहले गहरा हरा जंगल था और उस जंगलों में जो नदियां थी उसमें घड़ियाल, टाइगर, बाघ सब थे और सब लोग मजे से जीते थे और जो लोग थे वो भी अपनी गाय, भैंस, बकरी पाल के अपना आनंद से रहते थे। लेकिन जंगल कटे और लाल पत्थर की खदानें हमारे चंबल के क्षेत्र में, धौलपुर में, करौली में बहुत शुरू हुई।
जी।
सब जगह जगह धरती पर घाव बना दिए लाल पत्थर की खदानों ने। और जब जंगल कट गया तो फिर मिट्टी बह गई पानी में, तो मिट्टी नहीं बची, नमी नहीं बची, हरियाली नहीं बची, तो फिर ये लोग सब बंदूक उठा के लूटपाट करने लगे। और ये लूटपाट करने का काम केवल चंबल में नहीं, दिल्ली, जयपुर, आगरा, मथुरा, सब जगह वो लूटपाट होने लगी। और फिर सरकारों ने आजादी के बाद थोड़ा थोड़ा कुछ ठीक ठाक करने की कोशिश की, लेकिन वो यूपी में और थोड़ी एमपी में रही।
जी।
राजस्थान में जब ये यूपी एमपी में थोड़ी धरपकड़ तो थोड़े समर्पण हुए तो ये लोग फिर राजस्थान में घुस गए। तो राजस्थान में एक बड़ा हब, एक बड़ी संख्या में ये लोग आ गए। और चूंकि पानी नहीं था तो इन्हें इलीगल लाल पत्थर की खदानें चलवानी थी, तो बंदूकों से के बल पर ये सब बंद हो गई थी खदानें, बंदूकों के बल पर खदानें चलाने लगे। हमें 92 में समझ में आया कि ये ये डाकू नहीं है। डाकू तो ज्यादातर आजकल दिल्ली बंबई में रहते हैं, तो ये तो बेचारे लाचारी में, बीमारी में, बेकारी में ये बंदूकें चलाते हैं, क्योंकि उनके पास कुछ भी नहीं था। वो किसी का कोई लूट लाट के कुछ बड़ा कुछ बना लेने वाले ऐसे नहीं है। वो तो दिल्ली बंबई वाले बनाते हैं जो पता ही नहीं चलता क्या लूट रहे हैं, वो किसी को पता नहीं चलता और वो लूट लेते हैं। वो एक एक साल में अरबपति खरबपति और क्या क्या बन जाते हैं। लेकिन ये तो ऐसे डाकू नहीं थे, ये तो बेचारे अपना जीवन चला रहे थे। तो हमने इनकी इनके साथ मिलकर इनकी डकैती के काम छुड़वा के इनको पानी के काम में लगाया और फिर इन्होंने खुद ने वो पानी के काम कर लिए। उन तेईस छोटी नदियां चंबल की, तेईस, ट्वेंटी थ्री, तेईस छोटी नदियों पर इन लोगों ने छोटे छोटे तालाब, बांध, जोहड़ बना के अपनी खेती को पानीदार कर लिया। आज उस पूरे इलाके में एक आदमी बंदूक वाला नहीं मिलेगा।
जी।
आज उस पूरे इलाके में कोई बंदूक कर लेके दिन में लूटपाट करने वाले नहीं मिलेंगे। नहीं तो सरमथुरा के आगे चार बजे के बाद तो कोई जा ही नहीं सकता था दिन में ही।
हम्म।
और गांव में तो जा ही नहीं सकता था। अभी तो अभी एक लड़की थी लूसी, तीन महीने इनके जीवन पर फिल्म बनाने के लिए आई और यहाँ इनके घरों में रही, इनके साथ रही फिल्म बनाने के लिए जब वो आई।
जी।
फिर एक जैक थे अमेरिका के, वो रह के फिल्म बना के इनके साथ गए। कुछ किसी को कुछ नहीं हुआ और एक प्यार और एक मोहब्बत से इन्होंने सब काम किया।
जी।
और तुम्हें मालूम है अब आज की तारीख में इन तेईस नदियों में पानी है और सारे इलाके में खेती है।
हुँ।
इसलिए मैं तुम्हें बुला रहा हूं कि तुम आके देखो जरा, तुम भी तो नहीं आई, मार्च में मैंने बुलाया था।
जी।
तो इसलिए इसलिए जो समाज काम करता है उसको सम्मानित करने की जरूरत है। मैंने इक्कीस, बीस, इक्कीस, बाईस मार्च को इस पूरे चंबल के उन सब लोगों को जिन्होंने बंदूकें छोड़ के खेती का काम करना शुरू किया, उनको विश्व जल शांति दूत, विश्व शांति जलदूत, विश्व शांति जलदूत से सम्मानित किया। तो अब वो लोग अपना रात दिन इसी पानी के काम में लगे हैं। जो दूसरे लोग हैं उनको तैयार कर रहे हैं, उनकी जमीन पर अभी नदी बह रही है। आज पिछले साल कम बारिश हुई फिर भी नदी बह रही है।
जी।
इसलिए मेरा कहना यह है कि ये उदाहरण केवल हमारे चंबल का नहीं, हमारे अलवर का है, हमारे जयपुर में है, हमने जैसलमेर में जहां काम किया वहां है, हमने जोधपुर में जहां काम किया वहां है, बाड़मेर में, सब जगह, जालोर में, पाली में, सब जगह जहां गांव के लोगों ने अपने आप अपना काम किया वहां वो लोग पानीदार बन गए।
जी।
पर ये सरकारें उनको पानीदार नहीं बनने देती, क्योंकि सरकारों के मन में, नेताओं के मन में दाता बनने का भाव है। वो सबके दाता बनना चाहते हैं, सबको देने वाले बनना चाहते हैं। वो ये नहीं सोचते कि ये लोग अपने आप कुछ कर लें। जब वो अपने आप कोई करता है उनके साथ तो उनकी टांग पकड़ के खींचते हैं, उनको ये अपना दुश्मन मानते हैं।
जी।
जो भी गांव के लोगों से कुछ काम करवाने के लिए उनको तैयार करता है तो वो सब दुश्मन हो जाते हैं राजनेताओं के। तो देखो, इस वक्त यदि पानी का काम करना है तो फिर हमें सामुदायिक विकेंद्रित जल प्रबंधन ही करना पड़ेगा। सामुदायिक विकेंद्रित जल प्रबंधन के बिना भारत पानीदार नहीं हो सकता। भारत के ऐसे ही शहरों की संख्या जीरो डेज में बदलने वाले गांव शहरों की संख्या अभी इक्कीस है, अभी नब्बे हो जाएगी, इक्यानवे हो जाएगी, बढ़ती जाएगी।
जी।
तो ये जो बेपानी होने वाले शहरों की, गांवों की संख्या बढ़ रही है, उसका कारण, सबसे बड़ा कारण ये है कि हमारी सरकारें, हमारे चुने हुए राजनेता पानी के काम को जरूरी काम नहीं मानते, जबकि 21वीं शताब्दी में अब दर्जनों युद्ध जो दुनिया में चल रहे हैं वो पानी की कमी के कारण चल रहे हैं। जब भी पानी की कमी के कारण लोग उजड़ के यूरोप के शहरों में जाते हैं तो उनको यूरोपियन शहरी लोग क्लाइमेटिक रिफ्यूजी बोलते हैं। फॉर्चुनेटली अभी इंडियंस को क्लाइमेटिक रिफ्यूजी नहीं बोला जाता, पर कब तक नहीं बोला जाएगा? यदि 2025 के बाद हमारे 20 शहर 21 शहर ऐसे हो गए जिनके पास पानी का संकट हुआ, तो तब क्या नहीं बोला जाएगा?
जी।
तब हम भी क्लाइमेटिक रिफ्यूजी बन जाएंगे। तो हमें ये जरा समझने की जरूरत है कि भाई हम मिलजुल के राज की जिम्मेदारी और समाज की जिम्मेदारी दोनों की समझने की जरूरत है। हम दोनों अपनी अपनी जिम्मेदारी को समझकर यदि ये पानी का काम करेंगे तो भारत अभी भी पानीदार बन जाएगा और क्लाइमेटिक रिफ्यूजी बनने से बच जाएगा। अब हमें गुरु बनने के, विश्व गुरु बनने के बड़े बड़े सपने दिखा रहे हैं, पर वो बड़े सपने बिना पानी के पूरे नहीं होंगे। बड़े सपने तो तब पूरे होंगे जब हमारे पास जीने के लिए जल की सुरक्षा होगी। जब हमारे पास जल सुरक्षा होगी और सबको जीने पीने का पानी होगा तो हम विश्व गुरु बन सकते हैं। नहीं तो इकोनॉमी में हम इकोनॉमिक इंफ्रास्ट्रक्चर बना के, सड़कों का जाल बिछा के, इंडस्ट्री लगा के हम विश्व गुरु नहीं हो सकते। विश्व गुरु होंगे तो हम पंच महाभूतों के साथ, पंच महाभूतों को
जी। आपने सड़कों की बात जी। आपने सड़कों की बा
पंच महाभूतों को समझकर जब हम पानी का काम करेंगे तब हम पानीदार बनेंगे और तभी हम उस रास्ते की तरफ बढ़ सकते हैं।
जी।
तुम्हें मालूम है कि हम यदि कभी किसी जमाने में यदि रहे होंगे, मुझे मालूम नहीं, तो विश्व गुरु हम तभी तक रहे होंगे जब तक हम अपनी भूमि को, गगन को, वायु को और नीर को, भय गे वे आन, भगवान अग्नि को, ये जो पंच महाभूत हैं, जब तक हम इनके साथ जुड़े थे तब तक हम भगवान को मानते थे।
हुँ।
तब कोई ना मंदिर था, ना कोई मस्जिद था, ना कोई गिरजाघर था, ना कोई गुरुद्वारा था।
जी।
वैदिक काल तक हमारा यही भगवान था। और ये जो भगवान था, जब तक हम इस भगवान को पहचानते थे तब तक हम भारतीय लोग नीर नारी नदी को नारायण मानते थे, उनका सम्मान करते थे। और तब तक चाहे वो सावित, चाहे वो पार्वती हो और चाहे जो हो, शिव सबके आदमी के बराबर रहती थी। ये तो जब से ये इकोनॉमी की दौड़ आई है तब से महिलाओं को भी पीछे धकेल दिया, नदियों को भी नाला बना दिया और नीर को बाजार बना दिया।
नीर बाजार में बिकता है, नारी पीछे हो गई है और नदी तो बिल्कुल उसकी तो कोई सम्मान ही नहीं बचा। तो ये नीर नारी नदी का अपमान हो रहा है।
जी।
नद, अब तुम दिल्ली में देखो ना यार, वो यमुना नदी कोई नदी है क्या? अब बंबई की मीठी नदी कोई नदी है क्या?
नाला।
कानपुर में कोई गंगा नदी नदी है क्या?
नाला बन चुका है।
तो फिर तो हमने नदियों का भी और नीर का भी और नारी का भी, तीनों का वो जो सम्मान था, जो गौरव था, वो हमने कम कर दिया। इसलिए मैं ये कह रहा हूं कि भैया हमें विश्व गुरु बनने के सपने मत दिखाओ, हमें तो तुम बस पानी पिला दो, सबको पानी मिल जाए। और यदि तुम पानी नहीं पिला सकते तो तुम अपने कानून हटा दो पानी पे से, कोई एक काम कर दो, जनता को कह दो कि भाई तुम्हारा सोच समझ के सब अपना अपना पानी का काम कर लो, तो सब लोग कर लेंगे। या तो कानूनों को हटाओ या सबको पानी पिलाओ।
समाज के समुदाय के स्तर पर, हाँ। अब राजेंद्र जी, हमने अब जिस तरह मैं आपसे 2019 में भी यही बात कर रही थी, तब भी हम यही थे। अब शायद और भी खराब स्थिति में आ गए हैं। यही चर्चा मैं आपसे कर रही थी 2019 मई जून में, आज हम 2024 में बैठे हैं, शायद अब स्थिति और खराब हो गई है।
2019 के बाद हमारी स्थिति अब तो और स्थिति भयानक हो गई है। अभी तो देखो एक बात समझ लो, जिस राज में नदियां नाले बनते हैं वो राज भ्रष्टाचारी होता है, और जिस राज में न, नाले नदी बनते हैं वो राज्य सदाचारी होता है। जो नालों को नदियां बनाता है,
हमने साउथ कोरिया में ऐसे example भी देखे हैं, दूसरे देशों में देखे हैं कि उन्होंने जो नालों को एकदम अ, फ्रेश वाटर बॉडीज़ में कन्वर्ट किया है। विदेशों में ऐसे कई अ, उदाहरण हैं।
मैं वही तो कह रहा हूं, मेरा मेरा दुख तुम समझ सकती हो ना।
जी।
मैं मैं यही तो दुखी मन से कह रहा हूं कि भाई यदि हमारी नदियां नाले बन रही हैं,
और ये कोई रॉकेट साइंस नहीं है।
हैं?
ये कोई रॉकेट साइंस नहीं है।
बिल्कुल रॉकेट साइंस नहीं है, ये तो सिंपल साइंस है, कॉमन साइंस है, कॉमन सेंस है। भाई यदि ये जो बारिश के दिनों में पानी बहकर आ, सारे का सारा गंदे पानी में मिल जाता है, हम बारिश के दिनों में अच्छे पानी को अलग अपने अच्छे पानी के तालाबों में रोक लें सारे को, और जो गंदा पानी है उसको गंदे को अलग रोक लें, गंदे को ठीक करके अपनी इंडस्ट्री में डोमेस्टिक उसमें यूज कर लें।
जी। जी।
हो ये रहा है कि हमारा बारिश के दिनों में पानी बह जाता है और सूखे के दिनों में हमारी आंखों में से बेपानी होके आंसू बह जाते हैं।
बाढ़ में भी हमारे आँसू बह जाते हैं।
जी।
तो सुखाड़ और बाढ़ दोनों बढ़ रही है।
जी।
देखो, जब हमें आजादी मिली तब हमारी केवल चार प्रतिशत जमीन पर वाटर स्केर्सिटी थी, ड्राउट था, और केवल 232 गाँव, पहली प्लानिंग कमीशन की रिपोर्ट में 232 गाँव नो सोर्स विलेज थे। अब लाखों गाँव में पानी हो रहे हैं, शहर हो रहे हैं।
जी।
तो मैं कहना ये चाहता हूँ कि बारिश के दिनों में हर साल बादल पानी लेके आता है, उस पानी को पकड़ के धरती का पेट पानी से भर लो। तो धरती का पेट पानी से भरोगे तो फिर सूरज जो है उस पानी को उड़ा नहीं सकेगा, वो तुम्हारे रिजर्व बैंक में डिपॉजिट हो जाएगा और फिर जब तुम्हें जरूरत हो तो निकाल के कर लो। हमारे गाँव के लोग पता है क्या कहते हैं पानी के काम के लिए? पानी जहाँ दौड़ता है वहाँ चलना सिखा दो, जब वो चलने लगे तो पकड़ के धरती के पेट में बैठा दो, फिर ना लगेगी नजर सूरज की उसे, उस पानी से बुरे वक्त में निकाल के जीवन चला लो। ये सिंपल साइंस है और इसी साइंस के आधार पे मैं तुम्हारे सामने बोल रहा हूँ कि हमने तेईस नदियाँ और दस हजार छह सौ स्क्वायर किलोमीटर रीजन को पानीदार बना दिया, हरा भरा बना दिया।
जी।
और मेरे पास तो कोई, मेरी तो कोई औकात नहीं थी कि भाई मैं बना दूँ, लोगों ने बना दिया। हमने केवल लोगों के साथ रहकर, लोगों में उत्साह भर के, लोगों का शिक्षण प्रशिक्षण करके, लोगों के साथ रात दिन एक करके उनसे करवा दिया। भाई यदि मेरे जैसा मामूली आदमी ये काम करवा सकता है तो फिर सरकारें क्यों नहीं करवा सकती? आज सरकार के पास कोई एक मॉडल है जो वो बता दे कि हमने इस नदी को जिंदा किया, पूरे देश में बता दे।
जी।
वो एक नदी को बता दे जिसको उसने आ, उस पॉल्यूट पॉल्यूशन मुक्त कर दिया हो।
हुँ।
गंगा को ही बता दो, यमुना को ही बता दो, उनका उनका पॉल्यूशन लेवल बढ़ता ही जा रहा है।
गंगा के लिए तो गंगा के लिए तो सर ये भी कहते हैं ट्रिब्यूटरीज़ जो हैं वो जिनमें कि अ, चमड़े की जो फैक्ट्रियाँ कचरा मिलाती रही हैं, उनको मना करो तो ये भी सुनने में आया, ऐसी भी खबरें आई कि वो अंडरग्राउंड वाटर को खराब करना उन्होंने शुरू कर दिया फिर। टैनरीज़।
वो तो वो वो तो केवल चमड़े की नहीं, वो तो तुम्हारे गाजियाबाद से ही शुरू हो जाती हैं। गाजियाबाद में सैकड़ों इंडस्ट्री हैं जो केमिकल्स को धरती के अंदर डाल रही हैं।
कौन रोकेगा इन्हें?
जि, जिसके हाथ में कानून है, जो कानून बनाते हैं, मैं थोड़ा ही रोकूँगा।
जी।
मेरे हाथ में तो कानून बनाने की शक्ति नहीं है।
और ऐसा नहीं है कि प प्रशासन की अ, नज़र में ये सब बातें नहीं है।
सब सरकारों को सबको पता है, किसको पता नहीं है। अरे बूचड़, ये जितने भी लेदर फैक्ट्री हैं, जितनी भी, वो सब जब रोकते हैं तो वो धरती में नीचे बोर करके डाल देते हैं।
इनके पास और कोई तरीके नहीं है क्या? या तो नदी में मिला रहे हैं या अंडरग्राउंड वाटर खराब कर रहे हैं।
तरीके तो हैं फिर,
पर अ, खर्चा नहीं करना चाहते खर्चा नहीं करना चाहते।
तरीके तो हैं, खर्चा नहीं करना चाहते। हाँ।
अच्छा, न्यायपालिका को जागना होगा अब। <chuckles>
देखो अभी तो पानीदार बनाने की
हुँ।
और ये जो संकट आया है इस संकट से बचने की, लेकिन ये किसी भी राजनेता की प्रायोरिटी नहीं है। तो मुझे एक राजनेता बता दो भारत में, लोकसभा का चुनाव है, जिस राजनेता ने कहा हो कि मैं तुम्हें पानी पिला दूंगा, मैं तुम्हारे लिए तालाब बना दूंगा, झील बना दूंगा या पानी दे दूंगा, नहीं, उनको जरूरत ही नहीं लगती। किसी के एजेंडा में नहीं है, किसी के मैनिफेस्टो में नहीं है। जबकि पानी का काम करने वाले राजनेताओं को लो, लोग वोट दे देते हैं। जो जिसने यदि ठीक से पानी का काम कर दिया उसको वोट देते हैं लोग। फिर भी इस चुनाव में, इस लोकसभा के चुनाव में एक भी सांसद ऐसा नहीं है जो ये कह रहा हो कि मैं तुम्हारे सारी लेक्स को ठीक कर दूंगा, तुम्हारी लेक, लेक्स को एनक्रोचमेंट, पॉल्यूशन और एक्सट्रैक्शन फ्री बना दूंगा।
जी।
कोई नहीं बोल रहा। मैं, मैंने तो आ, मार्च के महीने से सब राजनेताओं को आ, अपील की थी कि भैया ये चुनाव है, इस चुनाव में गर्मियों के दिनों में चुनाव हो रहा है, तो आप कम से कम सबको पानी पिलाओगे, ये तो कहो, ये तो करो।
पानी का इश्यू तो उठना चाहिए।
और हाँ बिल्कुल, पानी का सवाल बिल्कुल।
उस पर तो बात होनी चाहिए।
और ये चुनाव जीत के आएंगे तब भी
हर सांसद अपने क्षेत्र में क्या करेगा ये तो उसे बताना चाहिए।
बिल्कुल।
एक सांसद की पानी को लेकर
भाई जो चुनाव जीत जो चुनाव जीत के आने की आशा करता है उसको ये बताना चाहिए कि मैं चुनाव जीतने के बाद पानी का ये ये काम करूंगा।
हुँ। क्योंकि कलेक्टिव रिस्पांसिबिलिटी बन गई है, क्योंकि जब संकट इतना बड़ा हो गया है तो ये तो कलेक्टिव रिस्पांसिबिलिटी होनी चाहिए।
बताना चाहिए कि नहीं? बिल्कुल।
एटलीस्ट देश की संसद तक वो इस मुद्दे को लेकर जाए, समाधान बताए, कानून बनवाए या कानून में जो सुधार होने हैं वो करवाए।
बिल्कुल होगा। अब तो संसद में भी चर्चा नहीं होती।
उस तरह से अपनी ज़िम्मेदारी निभाए।
जब सोमनाथ चटर्जी लोकसभा के अध्यक्ष थे, उस जमाने में वर्ष 2005 में उन्होंने राज्यसभा, लोकसभा के जो सांसद हैं और जो जल से संबंधित समितियाँ हैं, उन सब के साथ पानी पर बार बार बातचीत की थी। अब तो पानी की कोई बात ही नहीं करता, अब पानी की कौन बात करता है? इसलिए इस वक्त इस देश को, इस देश के ये चुनाव में पता नहीं मेरे कहने का क्या असर होगा, मुझे मालूम नहीं, लेकिन मैं इतना तो जरूर जानता हूँ कि इस देश को यदि पानीदार रहना है तो फिर अपने समाज को, अपने राज को और अपने संतों को, राज, समाज और संत, संत में वैज्ञानिक भी शामिल होते हैं, सब हैं। जब ये तीनों मिलके पानी का काम करेंगे तो फिर बेपानी नहीं होगा ये देश। ना तो कोई संत सोचता है पानी के बारे में, संतों के जितने आश्रम है वो सब नदियों में, गंगा जी में ही गंदे नाले खोल देते हैं ना, सब वहीं से, ऋषिकेश से ही, ऊपर से ही सब गंगा जी में खुले हैं।
जी।
और राज तो सोचता ही नहीं है। अब बेचारा रहा सहा समाज वो बस हाथ जोड़े खड़ा रहता है नेताओं के सामने। तो भाई इससे तो काम नहीं चलेगा। और पूरे देश में,
Bengaluru की एक सोसाइटी ने जी। Bengaluru की एक सोसाइटी ने कहा कि अगर हमारे सांसद एक चुनाव के बहिष्कार की उन्होंने बात की, क्योंकि उनकी लंबे समय से उनके पानी की समस्या का समाधान नहीं हो रहा था, उनकी सोसाइटी टैंकर्स पर निर्भर रही पानी के लिए।
पूरे देश में हाँ, बहुत बहुत लोग राजनेताओं को जब ये वोट मांगने जाते हैं तो पानी की बात करते ही हैं, पर राजनेता पानी के बारे में अपनी जिम्मेदारी नहीं समझ रहे हैं।
हम्म।
एक आधा झूठा सच्चा वायदा करके आश्वासन दे के चले आते हैं।
जी।
तो झूठे सच्चे वायदे से नहीं, पानी का काम तो समाज के साथ मिलकर, राज के साथ मिलकर, थोड़ा ठीक से प्लानिंग करने से, थोड़ा एग्जीक्यूशन करने से होता है।
जी।
हमारे गांव के लोग पानी के सब साइट सिलेक्शन, एग्जीक्यूशन, उसका फायदे का बंटवारा सब अपने आप कर लेते हैं। हमारी नदी की जो संसद है वो सब बैठ के किस तरह की फसल बोनी है, फसल चक्र और वर्षा चक्र के रिश्तों को ठीक रखती है। भाई जब यदि हमारी छोटी छोटी नदियों की संसद रख सकती है तो भारत की संसद तो बहुत बड़ी है, वो तो सब कानून बनाने के सारे हक हैं। हमारी तो संसद को आ, केवल अपने डिसिप्लिन बनाने की हमारे केवल डिसिप्लिन के कानून बनाने की हक है हमारी संसद को, तो अरवरी नदी की संसद को, लेकिन भारत की संसद को तो सारे हक हैं, वो तो सर्वोपरि है, तो वो नहीं कर सकती तो फिर हमें समझ नहीं।
बिल्कुल। चुनावों में पानी एक बड़ा मुद्दा होना चाहिए।
बिल्कुल होना चाहिए, पानी को बड़ा मुद्दा होना ही चाहिए और इस वक्त तो जरूर होना चाहिए, क्योंकि अब हम बिल्कुल एज पर आ गए हैं।
अब जो नई सरकार चुनकर आएगी 2024 में, उसके सामने पानी को लेकर क्या चुनौतियां रहेंगी
उसके सामने सबसे सबसे बड़ी चुनौती तो ये है कि भारत का आधे से ज्यादा हिस्सा ड्राउट और मे बी वन थर्ड और वन फोर्थ इलाका बाढ़,
देश में? हम्म। हम्म।
ड्राउट एंड फ्लड दोनों झेल रहा होगा। और ये जो वाटर स्केर्सिटी है, ये जो जल की कमी और जल की अधिकता है, इन दोनों से प्रलय आती है।
हम्म।
ये दोनों डिजास्टर हैं। तो और अब हम दोनों के करीब जा रहे हैं, बाढ़ भी बहुत बढ़ गई है और सुखाड़ भी।
हम्म।
और इस बाढ़ और सुखाड़ का इलाज नदी जोड़ नहीं है। हमारी सरकारें बहुत चलते फिरते मुंह से कह देती है कि हम नदी जोड़ कर देंगे, बाढ़ सुखाड़ मिट जाएगा।
जी। हम्म।
नदी जोड़ बिल्कुल नहीं है इसका समाधान। इसका समाधान है लोगों को नदियों से जोड़ना।
हम्म।
और लोगों को नदियों से जोड़ने का काम होगा जब जब हमारी सरकारें लोक हित में जल प्रबंधन के सामुदायिक विकेंद्रित कानून को बनाएगी और लोगों को अपने वर्षा जल का संरक्षण करने के लिए साइट सिलेक्शन साइट सिलेक्शन के साथ साथ उसका एग्जीक्यूशन और उस पानी का सामुदायिक विकेंद्रित प्रबंधन करने का हक उन लोगों को मिलेगा।
जी।
ये ऊपर ऊपर की फालतू फालतू बातों से भारत पानीदार नहीं हो सकता।
राज्य अगर जी। जी।
भारत को यदि पानीदार करना है तो फिर हमारा सामुदायिक विकेंद्रित जल प्रबंधन, जिस जल प्रबंधन में हम दुनिया के गुरु थे, उसको दोबारा से लागू करना होगा। और यदि ये उसको लागू नहीं करेंगे तो ये खुद ही भुगतेंगे, इन सरकारों को भुगतना पड़ेगा।
राजेंद्र जी, पिछले साल हमने दिल्ली में बाढ़ देखी थी और इस बार भी अब गर्मियां शुरू हो गई हैं, फिर मानसून आएगा और जिस तरह दो तरह के, के आप कह रहे हैं बाढ़ भी हो सकती है और सूखा भी हो सकता है। क्लाइमेट चेंज हम देख रहे हैं, दुनिया भर में इसका असर देख रहे हैं, groundwater डिप्लीशन हो रहा है। तो जैसे दिल्ली के आसपास के राज्यों की बात करें तो किस तरह के का उनको, मान लीजिए हरियाणा की बात करें, अगर आप अगर फिर से ऐसी स्थिति होती है तो किस तरह के सावधानियां या किस तरह के प्रिकॉशंस वहां बरतने की जरूरत है, खासतौर पर हरियाणा की अगर हम बात करें तो?
देखो, हथनी कुंड
और वहां क्या जल की स्थिति है? वहां पर कृषि पर बहुत ज्यादा निर्भरता है।
हम्म, निर्भरता है। यमुना जी हरियाणा की जीवन रेखा है
जी।
और यमुना जी हथनी कुंड में बैराज बना के वो सब पानी हरियाणा की तरफ बांट देती है।
हम्म।
जब बाढ़ आती है तो ये पानी कैनाल में नहीं छोड़ते, ये पानी नदी में छोड़ देते हैं और वो नदी में आके दिल्ली को डुबो देता है।
हम्म।
पिछले बार भी हमने कहा था कि ये जो पानी बाढ़ का तुमने गंगा यमुना जी में छोड़ा, इसको यदि हरियाणा की कैनाल सिस्टम में डाल देते, ऊपर से ही डालते चले आते, ऊपर से ही जितने भी बैराज हैं हथनी कुंड से लेके और नीचे दिल्ली के नीचे तक के, तो यमुना की बाढ़ से दिल्ली का कुछ नहीं बिगड़ता।
हाँ।
यमुना में एक भी जगह पर बाढ़ नहीं आती।
जी।
लेकिन इन्होंने वो नहीं किया। इन्होंने कहा, जब मैंने यहाँ के हरियाणा के मंत्रियों और अधिकारियों से बात की तो उन्होंने कहा कि यदि हम ये कैनाल सिस्टम खोल देते तो इस पानी के साथ जो पेड़ मिट्टी सब आई थी वो हमारे कैनाल सिस्टम को चौक कर देती। तो मैंने कहा भाई ये चौक क्यों कर देती, जब तुम्हारे आदमी हैं तो साथ के साथ हटा देती, पेड़ों को हटा देते, तो आदमी तो है ना तुम्हारे पास, तो लोग हैं। लेकिन वो उन्होंने नहीं किया और सारा कैनाल सिस्टम बंद और सारा पानी दिल्ली में आ गया।
हम्म।
मेरा कहना है कि अब बारिश से पहले जितने भी ये गेट हैं बैराज पे, चाहे वो आईटीओ के बैराज के गेट हों, बहुत सारे गेट तो खुले ही नहीं, <laughs> इनके बस की नहीं हुए खोलने।
जी। हम्म। हाँ, हाँ, खुल नहीं पाए।
तो अभी गर्मी के दिन है, हाँ अभी गर्मी के दिन है, अभी नदियों में फ्लो भी नहीं है, तो इन सारे बैराज के जो गेट्स हैं उनमें ऑयलिंग वगैरह करके, ग्रीसिंग वगैरह करके उनको अपडेट कर देना चाहिए, उनको जरा ठीक से तैयार कर देना चाहिए कि जब उनको वो खोलने हो तो पानी खोल दे।
हम्म, जाम थे। हम्म। हम्म।
दूसरा मैं ये कह रहा हूं कि इस पानी को ऊपर से ही जब भी बाढ़ आए तो ऊपर से ही कैनाल सिस्टम में ज़रूर ज़्यादा से ज़्यादा मात्रा खोल के रखनी चाहिए और ये इंतज़ार नहीं करना चाहिए कि जब डैम भरेगा तभी खुले। बारिश आते के साथ पहली बारिशों में ही उसको कैनाल सिस्टम को खोल देना चाहिए, जिससे पानी जो लेक्स हैं और पॉन्ड्स हैं उनको फीड कर सके।
हम्म। हम्म।
तो फिर वो पानी फीड रहेगा तो जो रबी की फसल है, खरीफ की फसल नहीं होगी, लेकिन रबी की फसल दुगनी हो जाएगी उसी खाद से, उसी मिट्टी से और उसी पैदावार से, बिना केमिकल फर्टिलाइजर पेस्टिसाइड के अच्छी फसलें होंगी।
जी।
पर ये उस काम को नहीं कर रहे हैं, इसलिए। और ये इनकी दलगत राजनीति का खेल भी है कि भाई दिल्ली को डुबा देंगे तो कोई एक पार्टी की सरकार बदनाम होगी और हरियाणा को डुबो देंगे तो दूसरी <laughs> पार्टी की सरकार। तो ये आपस में कोई एक पार्टी अच्छी है और एक बुरी है, ये मैं नहीं कह रहा हूं, पर इनकी दलगत राजनीति का शिकार जनता को होना पड़ता है, जैसे पिछले साल की बाढ़ में हुए।
जी। तो उन लेकिन उसके समाधान मौजूद थे और अब अधिकारियों को और इंजीनियर्स को तैयार रहना होगा आपकी बात। अ, अगर वह नहीं होते तो फिर ये उनकी अ,
और तुम ये जो बात कर रही तुम ये जो बात कर रही हो, इस बातचीत को सारे हमारे दिल्ली के इरिगेशन वाले और हरियाणा के इरिगेशन वालों को भेज देना
हम्म। जानते हैं। हम्म।
<laughs> कि भैया समझ लो, टाइम से पहले कुछ कर लो।
जी, अ, जी, अ, राजेंद्र जी, मैं समझना चाह रही हूँ कि हरियाणा में जिस तरह से एग्रीकल्चर पर बहुत डिपेंडेंट है और इस साल वहां पर विधानसभा चुनाव भी होंगे और वाटर को जिस तरह कहा जाता है कि स्टेट सब्जेक्ट है, अ, लेकिन हम तो अब यहाँ बात कर रहे हैं कि अब तो ये नेशनल इश्यू बन चुका है क्योंकि स्थिति इतनी अ, खराब होती जा रही है। अब यहाँ पर मैं आपसे समझना चाहूंगी कि हरियाणा में groundwater को लेकर क्या स्थिति है, एग्रीकल्चर पर इतनी ज्यादा डिपेंडेंस है, अब क्लाइमेट चेंज भी एक तरफ हम देख रहे हैं, तो किस तरह से हरियाणा को तैयार होना होगा, क्या उसके वाटर एक्विफर्स की क्या स्थिति है, groundwater रिचार्ज कैसा है, वहां पर डिस्ट्रिक्ट वाइज क्या तैयारियां, मतलब किस तरह का पानी का स्थिति है वहां पर?
देखो, जब चुनाव आता है ना हरियाणा का,
हाँ,
तो सबसे बड़ा नारा होता है हमारे नेताओं का कि वो एसवाईएल में पानी लेकर आएंगे, पर पानी उनके पास है नहीं, पानी मिलता नहीं है एसवाईएल के लिए।
जी। हम्म।
कैनाल सिस्टम बन गए हैं, सब कुछ हो गया है, पर पानी मिलता नहीं। पर हर साल चुनाव में, हर साल चुनाव का जो स्लोगन होता है, वो स्लोगन होता है कि एसवाईएल में पानी लेके आएंगे।
जी। हम्म।
मैं ये कह रहा हूं कि यार तुम एसवाईएल में पानी आएगा नहीं आएगा, अब उसको कहना बंद करो।
हाँ।
अब आपके पास जो यमुना की बाढ़ का पानी है, उस बाढ़ के पानी को डाइवर्ट करके और ले आओ, और जहां पानी की कमी है वहां पर उसको डिपॉजिट कर लो, वहां उसको इकट्ठा कर लो।
जी। हम्म।
और जब आप उसको इकट्ठा करेंगे बाढ़ के पानी को, तो फिर पूरे साल का पानी हरियाणा के पास मौजूद होगा। पर हरियाणा ने अपना पानी का बैंक बनाने का काम नहीं किया।
हम्म।
मैं खुद कई बार मुख्यमंत्रियों को, मैं समझता हूं और तीन मुख्यमंत्रियों को तो मैंने पर्सनली मिलके कहा कि भैया हरियाणा में तुम अपना वाटर बैंक बना लो और तुम्हारे वाटर बैंक को फीड करने के लिए यमुना का फ्लड का पानी है और यमुना का फ्लड का पानी बिना बिजली खर्च किए केवल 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 नेचुरल फ्लो में आपके बैंक में आपका जमा होगा, जिससे आपके स्टेट की जरूरत पूरी हो जाएगी।
जी।
हरियाणा को बहुत थोड़े इलाके हैं जिनको पानी की एक्स्ट्रा जरूरत है और उन वो ऐसी जगह पे है जहां इनका यमुना का पानी पहुंच सकता है।
हम्म।
तो हरियाणा को, हरियाणा की जनता को और हरियाणा के राजनेताओं को यदि अपने मैनिफेस्टो में यमुना के बाढ़ के पानी को दिल्ली में पहुंचने से पहले अपने फ्लड प्लेन के रास्ते, अपने कैनाल सिस्टम के रास्ते उसको वाटर बैंक बना के उसमें उपयोग करें, ये मैं कह रहा हूं। और ये बात अपनी जनता को बताए और जो अपनी जनता को बताएगा और वो करके दिखाएगा, और ये आसान काम है, इसमें एसवाईएल की तरह सालों साल और दशकों नहीं लगेंगे और फिर भी पानी नहीं मिला ऐसा नहीं होगा।
जी। हम्म। हम्म। जी।
इसमें तो जो जितना काम कर लेगा उसी साल उतना पानी मिल जाएगा।
जी। तो मेरा अंत में आपसे सवाल की जो अ, सांसद है हमारे, केंद्र सरकार हैं, जो हमारी राज्य सरकारें हैं, उनसे अब आप भारत में जल संकट को लेकर क्या कहना चाहेंगे? आपके कंक्लूडिंग कमेंट, इस चर्चा को हम कंक्लूड करते हैं।
आ, मैं अपने सारे राजनेताओं से प्रार्थना करता हूं कि अब जलवायु परिवर्तन के कारण जो धरती का चढ़ा हुआ बुखार और मौसम का बिगड़ा हुआ मिजाज है, उसने बादलों को बेमौसम बरसने के लिए मजबूर किया है।
जी।
और और ये बादलों की बेमौसम की वर्षा किसानों को पता नहीं चलती, उनके बीज खराब हो जाते हैं, उनकी फसलें खराब हो जाती हैं, फेल हो जाती हैं। इस वक्त किसानों की हालत इस जलवायु परिवर्तन के कारण सबसे ज्यादा खराब है।
जी।
मैं सरकारों से प्रार्थना करता हूं कि अपने अपने राज्यों में अपने फसल चक्र को वर्षा चक्र के साथ जोड़ने की एक मशक्कत करें। इस मशक्कत में एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटीज को।
जी।
जोड़ सकते हैं और दूसरे विभागों को जोड़ के काम में लगाया जा सकता है।
हम्म।
नंबर एक। नंबर दो, भारत में जो छोटी नदियां सूख रही हैं, मर रही हैं, उनको पुनर्जीवित करने का काम बहुत ही सरल और बहुत ही जरूरी, बल्कि मैं कहता हूं आज भारत के लिए सबसे पहला काम है छोटी मरती सूखी नदियों को पुनर्जीवित करना। और ये पुनर्जीवित होंगी। अभी हमारी सरकार एक अटल भूजल योजना चलाती है, लेकिन उस अटल भूजल योजना का पैसा तो बर्बाद हो रहा है, पर आज तक मैं एक जगह नहीं देख पाया जहां अटल भूजल योजना ने किसी नदी को रिवाइव किया हो, किसी स्ट्रीम को रिवाइव किया हो, उसके काम के कारण कोई नदी बहने लगी हो।
हम्म। हम्म।
मैं ये कह रहा हूं कि ये जो तुम्हारी अटल भूजल योजना है वो पूरी एक स्ट्रीम को पेरेनियल करने के लिए कम से कम सरकार बता सके कि देखो हमने इतना पैसा खर्च किया, इसमें ये नदी पुनर्जीवित हो गई भूजल पुनर्भरण से।
जी।
जैसे मैं बता रहा हूं, हमने चंबल में शेरनी को कर दिया, नहरों नदी को कर दिया, हमने तिवरा को कर दिया, महेश्वरा को कर दिया।
हम्म।
तो भाई मेरे जैसा मामूली आदमी तुम्हारे सामने खुला चैलेंज देता है सरकारों को, तो सरकारें क्यों नहीं करती, राजनेता क्यों नहीं करते?
जी। हाँ।
और किसी को शंका हो तो मेरे साथ आ जाओ, दिखा दूंगा कि कैसे हुई है। किसी को देखने को फुर्सत नहीं है, क्योंकि इसमें थोड़ी मेहनत करनी पड़ती है, इसमें लोगों के विवादों को सुलझाना पड़ता है, इसमें लोगों के झगड़ों को मिटाना पड़ता है, फिर काम करवाना पड़ता है। तो हमारा राजनेता कोई लोगों के झगड़े में नहीं पड़ना चाहता, कोई लोगों की सुलझाना नहीं चाहता। इसलिए मैं अपने सारे राजनेताओं से ये कहता हूं और सारी राज्य सरकारों से कहता हूं कि इस वक्त भूजल भंडार का खाली होना सभी के लिए, भारत सरकार के लिए भी और राज्य सरकारों के लिए भी सबसे बड़ी चुनौती है। और इस चुनौती का समाधान आप पूरे देश में ना कर सके कोई बात नहीं, पर एक एक एमएलए एक एक स्ट्रीम को रिजुनेट करने का काम हाथ में ले ले, एक एक छोटी छोटी नदी को ले ले, एक एक सरपंच अपनी एक पंचायत की छोटे से धरने को ले ले।
हम्म।
भारत के वेदों में कहा है कि चौदह किलोमीटर, चौदह पॉइंट सिक्स किलोमीटर लंबी एक जल की धारा को हम नदी कह सकते हैं।
तो मैं कहता हूँ अरे भाई कोई छोटी से छोटी नदी ले लो ना, सबसे छोटी नदी 14.6 किलोमीटर लंबी होती है और फिर यूं तो 2800 किलोमीटर भी है, हमारी गंगा जी पंद्रह पच्चीस सौ पच्चीस किलोमीटर है। तो यूं तो बड़ी बड़ी नदियां हैं, पर हमारा एमएलए एक छोटी नदी को पुनर्जीवित करने का काम हाथ में ले ले, हमारा एक एमपी थोड़ी बड़ी नदी को जीवित करने का काम हाथ में ले ले।
जी।
तो मैं इतना ही कहना चाहता हूं कि हमारे राजनेता अपने वोटर्स को यदि वोट मांगने से पहले पानी का काम करने के लिए तैयार करेंगे तो हमारे राजनेता की भी लिए अच्छा होगा और हमारे समाज के लिए भी अच्छा होगा और हमारी प्रकृति के लिए सबसे अच्छा होगा। हमारी सूखी मरी हुई नदी बहने लगेंगी, धरती खिलने लगेगी हरियाली से। तो वो जो धरती की हरियाली होगी वो आनंद के क्षण होंगे।
हुँ।
इसलिए राजनेताओं को भी आनंद लेना सीखना है तो प्रकृति को प्यार करो, प्रकृति को सम्मान करो, नदियों को पुनर्जीवित करो, तालाबों को पानी से भरो, ये सब कामों में जुटो और फिर वोट मांगोगे तो अच्छा होगा।
जी, वोटर्स जो है उनको ये माँग रखनी होगी नेताओं से जब वो वोट माँगने आएँ कि वो पानी के लिए क्या काम कर रहे हैं और अपने स्तर पर वो क्या-क्या उन्होंने कोशिशें की अ, जो भी उनका टेन्योर रहा, ये जो नए जी।
पूर्णिमा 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 लोकतंत्र में केवल वोटर मांगता ही रहे सारी जिंदगी, वोट देने से पहले भी मांगेगा तो वो उसका सम्मान नहीं है।
हाँ।
अरे भाई राजनेता तुम किस बात के हो?
सर, क्या सोच के वो चुनाव लड़ रहे हैं, इश्यूज़ भी बता
राजनेता का नेता हो तो नेता हो तो रास्ता दिखाने के लिए हो ना, उनको उनको रास्ता दिखाओ ना कि तुम्हारी हम ये नदी जिंदा करेंगे, तुम्हारे तालाब जिंदा करेंगे। लोगों के मांगने की बात क्यों करते हो? लोग हमेशा भीख भिखारी की तरह मांगते ही रहे।
मिलिट्री एरियाज़ में देखिए राजेंद्र जी, वहाँ तो वो सड़कें बना मिलिट्री एरियाज़ में तो सड़कें बनाते हैं तो उसके साथ-साथ वो वाटर रेन वाटर हार्वेस्टिंग का सिस्टम बना के चलते हैं।
<laughs>
हम उन्हीं से सीख लें। कैंटोनमेंट एरिया है, मिलिट्री एरियाज़ हैं, वो सड़कों के साथ-साथ व रेन वाटर हार्वेस्टिंग का सिस्टम बनाते चलते हैं कि बारिश का पानी जब सड़क से बहकर जाता है, तो वो रिचार्ज करता चले ग्राउंड वाटर को।
हाँ। हाँ। पूर्णिमा, हमारे देश में सीखने के लिए बहुत कुछ है, लेकिन हमारा कोई राजनेता सीखना नहीं चाहता किसी से।
कौन? हाँ। पॉलिटिकल विल की अगर जब तक पॉलिटिकल विल नहीं होगी तब तक समस्या का समाधान संभव नहीं है।
और सिखाना ना सीखना चाहता ना सिखाना चाहता, ना सीखना चाहता ना सिखाना चाहता।
साफ तौर पर वही बात है कि हम इसी समस्या को हम ज़िक्र कर रहे थे 2019 में भी इसी वक़्त मई-जून के वक़्त और अब आज भी हम 5 साल बाद वही हैं और समस्या और गहरी हो गई है। बहुत-बहुत शुक्रिया राजेंद्र जी, उम्मीद है कि हमारी सरकारें, प्रशासन, नई सरकार, केंद्र सरकार, राज्य सरकारें अ, जागें और अ, लोगों की इस इस समस्या का लोगों के लिए समाधान ढूंढें, एफर्ट करें, उनकी ईमानदारी से इस दिशा में काम करें, इसकी जरूरत है।
हम्म।
समाधान पता है राजनेताओं को, समस्या भी पता है, अब उनको ये देखना है कि वो वाकई इसका समाधान चाहते हैं, क्या करना चाहते हैं, कितनी ईमानदारी से इसका समाधान चाहते हैं। बहुत बहुत शुक्रिया राजेंद्र जी हमसे जुड़ने के लिए और विस्तार से इस विषय पर बातचीत करने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया, धन्यवाद। हमारे जो भी दर्शक हैं वो देख सकते हैं हम वाटरमैन जलपुरुष राजेंद्र।
धन्यवाद, धन्यवाद।